अच्छा भी जन्वरी है, सबसे पहले तो मैं आपको विश्कन चाहूंगा गरतंत दिवस की हर्दिक सुपकाम लाएं आपको और आपके परिवार को दोस्तो आज मैं काफी लोगों से मिला और मुझे जानकर यह अच्छर हुआ कि लोग गरतंत दिवस को सेलिबेट ही नहीं करते हैं उनको गरतंत दिवस के बारे में इतनी जानकारी नहीं है और वही लोगोली दिवाली और क्रिस्मस न्यू यर इद बकरीट को बहुत ही अच्छे सेलिबेट करते हैं दोस्तों मुझे यह जानकर बहुत ही अच्छर हुआ इसलिए मैंने यह वीडियो बनाया है उन लोगों के लिए दोस्तों सबसे पहले हमें यह जानना पड़ेगा कि गरतंत दिवस है क्या दोस्तों गरतंत जो वर्ड है वो संस्कत वर्ड है और इसका मतलब होता है जनता द Gisenium Act जो कि British Government ने लगाया था उस Act को हटा के 26 जनवरी 1950 को वह Act हटा के एक भारत का समविधान लागू किया गया था और भारत का समविधान इसलिए लागू किया गया था ताकि भारत को एक गढ़ राज बनाया जासेके, जहाँ पर लोकतंतर हो दोस्तो अब आप सोचेंगे ये गढ़ राज क्या होता है गढ़ राज भी दोस्तो एक संस्कत का वर्ड है गढ़ का मतलब होता है जन्ता राज का मतलब होता है, देश इसका इसकी जो definition होती है वो ये होती है ऐसा राज जहां पर जनता का ही कोई व्यक्ति वो एक सर्वोच पद पे बैठे उसको बोलते हैं हम गण राज सबसे बड़ा example है इसका president of India सेकेंड है लोकतंत्र लोकतंत्र क्या होता है दोस्तों लोकतंत्र होता है जनता का ही कोई या फिर जनता का गुरुप मिलके यहां की साशन वरिष्था को समभा ले इसका सबसे एक जहां पर दोस्तों अब यह बोलेंगे कि हम क्यूं celebrate करें दोस्तो भारत एक क्लोता एक ऐसा अच्छा सी कंट्री है जहां पर हमें इतनी freedom मिली हुई है कि हम कुछ भी बोल सकते हैं कुछ भी कर सकते हैं और कुछ भी और वो किसलिए कर सकते हैं क्यूंकि आज का दिन है उसके लिए आज के दिन एक ऐसा सम्भीधान लागू हुआ जिसकी वज गई है आप कुछ भी बोलिए कुछ भी करिए सब चीजों में आपको freedom मिली हुए दोस्तों आप दूसरी कंट्रियों से भी सीख सकते हैं बहुत सारी ऐसी कंट्री है जो लोकतंत्र है पर गड़ राज नहीं है कुछ ऐसी गड़ राज है लोकतंत्र नहीं है सबसे अच्छा किया था बिटन वो लोकतंत्र तो हैं बट गड़ राज नहीं है दोस्तों अब आप समझ गया होंगे कि हमें क्यों celebrate करना चाहिए दोस्तों अगर यह आपको वीडियो अच्छा लगो तो प्लीज इस वीडियो को सेर करिए नेक्स्ट टाइम मैं इससे अच्छी जान करी